ही गाइज वेल्कम बेक टो मैं चानल में हुरश्मी और आज मैं आपके साथ स्यार करने जा रही हूँ एक हॉल वीडियो जो कि लाश्ट वीग फिलिपकर्ड पे एक शेल आया था 18th और 19th को बीग सेविंग डेज सेल्स उस सेल में में बहुती सारा आउट्फिट्स पॉस्ट आपको वी बिल्कुल एक नहीं होगा अगर मैं आपको पुरूफ के साथ नहीं दिखाऊंगी अच्छली कुछ बहुत ही एफोर्डबल प्राइस में है एक डोंट अंडर्स्टांगी फिलिपकर्ड पो हो क्या गया था इतने अच्छी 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 ब्रांड की जो च अगर आप मेरे चानल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्सक्राइब नहीं किया है और जो बेल आइकन है उससे भी दबा दीजिएगा ताकि जब भी मैं कोई वीडियो उपलेट करूं सबसे पहले वो आप तक पहुंचाए क्यूंकि आगे अच्छी अच्छी आने वाला है तो मैं बिल्कुल भी नहीं चाहती हूं कि आप कोई भी एक वीडियो मीज करें और यह वाला जो शेल में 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 सब्सक्रापिंग की थी बहुत सारे चीज में बहुत ही एक्साइटेड हूं आपके साथ बहुत सारे चीज सेयार करने के लिए तो फिर चलिए वीडाउट वेस्टिंग में सटाइम लेट के स्टार्टेड जो मेरा फर्स्ट पर्चेस है यह क्रॉप टप है जैसे कि आप यह देख सकते हूं और इसा जो प्राइस है ओल्ली वान फिप्ति नाइन रूपीज है कैन यू बिलीब गाईस ओल्ली वान फिप्ति नाइन रू इसका प्राइस यहां पे डिस्प्ले हो रहा है आप देख सकते हो 159 रुपीज में यह क्रॉप टफ है जो की नॉर्मल डेज में हमें यह 400 या 300 में मिल जाता है इस तरह से यह टॉफ है इसे ओफ वाइट और ग्रीन कलर में इस तरह से चिक्ट किया हुआ है फूल फ्लेफ में आपको यह आज आएगा स्लीव की एंट पर इस तरह से इलास्टिक लगा हुआ है और यहां पर थोड ऐसा रॉफल डिजाइन भी है और यहां पर मेटालिक बॉटन भी लगा हुआ है जो की उपरेवल है अगर आप चाहो तो इस बटन को उपन करके शॉट के उपर भी यह क्यारी कर सकते हो बहुत ही अच्छी क्वालिकी है यह प्यूर कॉटन ब्लेंड में आपको आ जाएगा इसका नेक आप देख सकते हो यह एक भी नेक में आता है और इसका जो साइज है इसका मीडियम साइज में पॉट्चिस की हूँ क्यूंकि इसका स्मॉल साइज अबेल न क्रॉप टफ है और यहां पे इलास्टिक भी लगी हुई है जो बैक साइज है आप देख सकते हो बैक पे इस तरह से इलास्टिक लगी है अच्छी क्वालिकी का यह मीडियम साइज है तो मुझे यह थोड़ा सा लूज होगा लेकिन मैं इसे स्टिचिन कर लोगी क्यूंकि इतनी कम प्राइस में एक टोक्यो टोकिस का टॉप मिल रहा है तो मैं क्यों न उसको थोड़ा सा फिटिंग करके पहलू आप देख सकते हूं प्यार असा एक टॉप जो मेरा सेकेंड पॉर्चेस है आज यू कें सी यह एक शट टफ है जो की ब्लू कलर में आता है और इसका प्राइस है 149 रुपीज है जूट वह श्ट को भी नहीं बोल रहे हूं आप यहां पर देख सकते हो मैं इसे और वलली 149 रुपीज में से पाउचेस की हूँ और लो वी टोक्यो टोकिस ब्रांड का है उस रात को टोक्यो टोकिस ब्रांड का प्राइस कुछ ज्यादा ही डि आप इसे टॉप्स भी कह सकते हो इस तरह से नेक पे आपको टाइड अप हो करके आया है यहां पे की होल नेक आया है यहां पे इस तरह से बटन्स लगी हुई है आप देख सकते हो और यह सारे बॉटन्स भी ओपनेबल है इस तरह से अब सारे बटन्स को ओपन भी कर सकते हो ब बटन भी लगा हुआ है नेख पर एक फफ़र के लिए पॉफ्केट है इसका जो बेस्टिंग मुझेल लगा इसका कलर लूक और इसतारा से जो नंए पर करने के लिए है यह छीज बहत ही अच्छा लगा और इसका जो size है, मैं इसका small size purchase की हूँ, आप सोचेंगे कि ये कोई duplicate brand वगेरा होगा, बिल्कुल भी नहीं, आप देख सकते हो, ये Tokyo Tokis का है, only 149 रुपीज, देख सकते हो, आप कितना प्यारा सा एक top shirt है, जो मेरा third purchase है, ये एक midi skirt है, इसे black और gray color में आता है, दिखने में को इंशुआ brand का है, और इसका price 233 रुपीज है, इंशुआ जैसा एक अच्छी brand का, एक skirt आपको 233 रुपीज में मिल जाएगा, अगर आप जाके इसे अभी चेक करेंगे, तो इसका price increase हो गया है, या जितना भी सारी चीज अभी सयार की हूँ, वो सारी टॉप्स या बात की ज मिल जाएगा, आगे शेल आ रहा है, दसरा का सेल आएगा, में भी दसरा से पहले और भी एक सेल आ जाएगा, दसरा का सेल तो सबसे ज्यादा होता है, तो अगर आपको इन में से पुछ भी चीज पसंद आ रहा है, तो आपको इस लिस में डाल दीजिएगा, दसरा में जो से कितना trendy है आप देख सकते हो इस तरह से वेस्ट पे इलास्टिक लगी हुई है अच्छी प्वालिटिक इलास्टिक है और इसका साइज है इसका स्मॉल साइज में मेरे लिए ली हूँ इस तरह से हाप बलाक और हाप ग्रे में ए टोटल स्कॉट आपको आ जाएगा इसके उपर अगर आपको यह पसंद आया है तो आप इसे विश्टिश में डाल दीजिएगा आगे जो सेल आएगा उस सेल में आप इसे पॉट्चेस कर लीजिएगा जो मेरा फोर्थ पर्चेस है आज यू कन सी यह एक बलाक कलर में आता है पार्टी वेयर मिनी श्कॉट जो की में फिल तो क्यों कीज़ ब्रांड का है और इसका जो प्रैस है 129 रुपी सैंग गर्ला कीजिए में लिए बूल एक ऑर अगर है से प्वरे सी का जाह стор representing यह पाृस्तिश की हूं advanced इसका इसका प्राइस के जादा ही होना तो इसका सब्सक्र को आपको कुछ पसंद आ रहा है तो आप विस्लिस में डाल दीजिएगा दसे रा में एक सेल आजाएगा उससे भी बड़ा सेल आजाएगा उसी बहुत आफस्ता सी चीज़ को पर्टिस कर लीजिएगा इस तरह से एक ब्लाक कलर की पार्टी वेर स्कॉट आया है ये इसका जो फैबरिक है फैबरिक में आया है फैबरिक बिल्कुल वी अच्छा नहीं है लेकिन मुझे नहीं पता फ्लिपकट पे इसका रेटिंग इतना अच्छा क्यों फ्लिपकट पे इसका रेटिंग 3.9 है लेकिन ये बिल्कुल वी अच्छा स्कॉट नहीं है ने आख लग रहा है, लेकिन फैब्रिक वाइज अच्छा नहीं है तोटल स्कर्ट में इसतरह से जो फ्रिल्स लगी हुई है ये प्रिल्स अज़ेस्ट उन्रख घर मेरा गंदा हो गया है ये फ्रिल्स चाह के, देख सकते हुआ बिल्कुल भी क्वालिटी अच्छी नहीं है इसका और भी दो क्वालिटी आवेलेवल है ग्रीन कलर और मेरून कलर इसका जो रेटिंग देखकर मैं इसे पॉर्चेस की थी क्योंकि 129 रूपीज में इसे रख लूँगी क्योंकि 129 रूपीज कुछ भी नहीं है गाइज इसकाट के लिए इसलिए में इसे रख लूँगी नहीं तो इसे में डिटर्न करने वाली थी इस तरह से आपको यह मिल जाएगा फ्लिप कड़ अगर पसंद है तो में तो आपको यह सज़ेस्ट करूँगी कि यह स्कर्ट को आप बिल्कुल भी पॉट्चेस मत कीजिए दिखने में अच्छा है लेकिन क्वालेटी वाइस बिल्कुल भी घटिया है जो फिप्थ पर्चेस है जिसे क्या पर देख सकते हो यह लाइट ब्राउन कलर में आता है शाष्परास् अब है जो सेल रहा था आप देख सकते हो यह एक टॉफ शट है और इसका जो रेटिंग है फिल्कुल पर बहुत अच्छा है ज्यादा रेटिंग है मुझे यह बहुत अच्छा लगा जब में इसे फिल्कुल ओपन कर रही थी सदनली में देखा कि उसका प्राइस तो उसी साइस इसका प्राव जदेख सॉप ने पतान फिल्कुल जाते हो तो आपिस वर है कर सकते हो इस तरह से थी खाला आपको यह यह प्रुफियं और तो फूल स्लीप में आजाएगा यह बहुत ही अच्छा है यह एप भावन कलर को ले आई पर अगर आपको बगेरा जाते हो त बहुती अच्छी एंड सॉप फैब्रिक है यह सफ़रास ब्रांड की है इस तरह से स्लीव की एंड पे मेटालिक बटर लगा हुआ है जो बटर की ओपनेवल है आप इसे ओपन भी कर सकते हो नेक इसे आपको हाइनेक में आएगा नेक पे इस तरह से रॉफर डिजाइन की आपको यह एक चाइनीज नेक जैसा लगेगा और यह थोड़ासा डिफ है अगर आप डिफ नहीं पेहना चाहते हो तो इस तरह से हुग लगा ले ना उसके बार जाके पेहन लेना इसे में अनली 208 रुपीज से पॉचिस की थी मैं यह नहीं बोल रही हूं कि इसका प्राइ है और यह पीपल ब्रांड का है यहां पर आप देख सकते हो अनली 375 रुपीज में में एक से ख्लीप कड की सेल से पॉच्चेस की हूं मुझे तो बिल्कुल भी विलीब नहीं हो रहा है कि एक मीड राइस जीन्स मुझे अनली 375 रुपीज में मिल गया है इस तरह से यह जी इसके लिए पॉफेक्ट है इस तरह से यहां पर इलास्टिक लगी हुई है जैसे कि आप देख सकते हो मैं सोचा है कि आगे एक जीन्स हाल लेके आ जाओंगी जहां पर कमीड राइस हाई लो राइज या स्कीनी जीन्स होगा तो मैं आगे आप लोगों के लिए एक जीन्स ह मैं भाल लेके आने वाइली हूँ आप यह से देख सकते हो इस तरह से यह जीन्स आया है बैकसाइड में दो पोकेट है और पोकेट पे इस तरह से स्टीचिंग कि वुई है जो कि अश्छा लग रहा है इस तरह से आपको यह जीन्स आ जाएगा जाएं आदा तर जो मीडिल और high-rise jeans होता है वह सारी jeans इसे न्यारो नहीं होता है वो total इसे पारलल में आता है वो ही इसका best part है इस तरह सावे देख सकते हो यहाँ पे जो button लगी हुई है बहुत अच्छी quality की है जीपर का quality भी बहुत अच्छा है इस तरह से आपको यह jeans मील जाएगा मुझे पता नहीं तो आपने तो देखा इस सारे चीज़ को में कुछ ज्यादा ही एपॉर्डेबल प्राइस पे पॉच्चिस की हूँ फ्लिपकट की सेल से आगे और भी एक सेल आ रहा है तो आपको इन में से अगर कुछ भी पसंद आ रहा है तो मेरे वीडियो को लाइक कर दीजेगा अपने द